Good morning to all of you, my friends and my dear students. अब तक आप मेरे चैनल पे मेरी पाठ्यक्रम से संबंधित स्कूली वीडियो देख रहे थे। आज मैं एक शंका का समाधान करने के लिए एक नई मोटिवेशनल वीडियो आपके लिए लेके आया हूं। मुझे बहुत बार जब बच्चे मिलते हैं हिस्ट्री के बारे में एक शिकायत करते हैं कि सर इतिहास के अंदर तिथियां याद करना बड़ा मुश्किल है, कोई ऐसे टिप्स दें जिससे कि हम इतिहास को बहुत अच्छे से याद कर पाएं। तो उसी के लिए, उसी शंका के समाधान के लिए, उसी समस्या के समाधान के लिए मैं अपनी एक वीडियो लेकर के आया हूं। और ये वीडियो है इतिहास में तिथि को याद करने की महत्वपूर्ण टिप्स। और मैं यहां आपको महत्वपूर्ण टिप्स के बारे में बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप बहुत आसानी से इतिहास की तिथियों को याद रख सकते हैं और हमेशा हमेशा के लिए ये आपकी परमानेंट मेमोरी में चली जाएंगी। सबसे पहली टिप्स है पाठ्य पुस्तक को पढ़ना। जिस भी पाठ को आप पढ़ रहे हैं उसमें आई हुई महत्वपूर्ण तिथियों को याद करने का एक सबसे अच्छा तरीका है बुक रीडिंग। और कम से कम आप दो बार उस पाठ को, उस चैप्टर को पढ़िए। और यदि आप और भी ज्यादा कर पाए तो अधिकतम अपनी रुचि के अनुसार, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो तीन बार भी पढ़ सकते हैं, चार बार भी पढ़ सकते हैं। जितना ज्यादा आप टेक्स्ट बुक के अपने चैप्टर को पढ़ेंगे उतना ही ज्यादा उस चैप्टर के अंदर आई हुई घटनाओं को आप बहुत अच्छे से समझेंगे और उसे क्या कर पाएंगे, जान पाएंगे। क्योंकि एक कहावत है, करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जावते सिल पर पड़त निशान। कि जिस प्रकार लगातार अभ्यास करने से एक रस्सी पत्थर को क्या कर देती है, निशान दे देती है, तो वैसे ही अगर हम हमारी पाठ्य पुस्तक को अगर बार बार पढ़ेंगे तो उसके अंदर आई हुई घटनाएं, वो तिथियां जो है वो हमारी स्थायी मेमोरी में क्या हो जाएंगी, चली जाएंगी। उसके बाद आइए हम पहुंचते हैं टिप्स नंबर दो। अब ये समझने का प्रयत्न कीजिए कि तिथियों की ऑडियो क्लिप तैयार करना। आपको क्या करना है, थोड़ा सा स्पीडली जो भी तिथियाँ आप याद करना चाहते हैं उनको बोलिए। जैसे रेगुलेटिंग सुधार सत्रह सौ तिहत्तर, मार्ले मिंटो सुधार 1909, मांटेगू चेम्सफोर्ड सुधार 1919, प्रांतों में द्वैध शासन 1919, भारत सरकार अधिनियम 1935। और इसमें आपको मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट का समय भी नहीं लगा होगा। तो यहाँ तो मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको पाँच तिथियाँ लिख करके दिखाई है, आप ऐसे दस तिथियाँ लिख करके और थोड़ा सा स्पीडली बोल करके और उनकी क्या तैयार कीजिए, ऑडियो क्लिप तैयार कर लीजिए। क्योंकि जो भी स्टूडेंट्स, जो भी मेरे फ्रेंड्स इस वीडियो को देख रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, it's mean उनके पास स्मार्टफोन है और आप इस प्रकार प्रत्येक चैप्टर से तिथियाँ निकाल करके उनकी छोटी-छोटी ऑडियो क्लिप क्या कर लीजिए, तैयार कर लीजिए। जब आप कोई भी काम करके थक जाते हैं, उसके बाद जब आप रेस्ट करते हैं, तो जब आप रेस्ट करने के लिए जाते हैं तो क्या कीजिए, अपनी उन ऑडियो क्लिप को क्या कीजिए, निकालिए, अपने ईयरफोन को अपने जो है फ़ोन के साथ कनेक्ट कीजिए और आराम से उन ऑडियो क्लिप को चला करके रेस्ट कीजिए और उनको सुनिए। आप रेस्ट भी कर रहे हैं और आप उन तिथियों को क्या कर रहे होते हैं, सुन भी रहे होते हैं। और जब लगातार आप इस चीज़ को एक से दो बार दोहराएँगे तो आपका ब्रेन जो है एक नीति के ऊपर काम करता है। ये प्राकृतिक जो है विज्ञान है वो ये कहता है कि लगातार जब आप अपने ब्रेन को कोई भी चीज़ करने के लिए कहते हैं तो वो उसका अभ्यास कर लेता है और वो उसकी स्थायी मेमोरी में चली जाती है। तो इससे क्या होगा, आपको जब भी टाइम मिलेगा, आपको कोई बुक उठाने की जरूरत नहीं है, आप रेस्ट कर रहे हैं और आपका काम हो रहा है, आप आसानी से जो आँखें बंद करके इनको क्या कर रहे हैं, सुन कर, सुन रहे हैं और बाद में आप इसको रिमाइंड भी कर सकते हैं। बहुत अच्छी टेक्निक है ये, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हम पहुँच रहे हैं टिप्स नंबर तीन। इसमें आपको क्या करना है, देखो तिथियों को क्रमबद्ध नोटबुक में लिखना है। आप क्या करेंगे, अपनी एक नोटबुक लगाएँगे अलग से और जो भी पाठ आप पढ़ रहे हैं उस चैप्टर के अंदर जो भी तिथियाँ आ रही है उनको क्या लिखें, क्रमबद्ध। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है, बंगाल का विभाजन 1905, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906, कांग्रेस की सूरत फूट 1907, हिंद स्वराज पुस्तक का लेखन 1909, दिल्ली भारत की राजधानी बनी 1911। ऐसे कंटिन्यूटी में, और आप इसके ब्लॉक बना सकते हैं 1900 से लेके 1910 के बीच, 1911 से लेके 1920 के बीच, 1921 से लेके 1930 के बीच, 31 से लेके 40 के बीच या 40 से लेकर 60 के बीच, ऐसे इनके ब्लॉक ईयर बनाइए और उनके मध्य में आई हुई तिथियों को आप अपनी नोटबुक में लिखें। क्योंकि एक कहावत है, जब आप लिखते हैं तो आपका ब्रेन जो है वो ज़्यादा एक्टिव होता है। अगर आप डायरेक्ट पुस्तक से पढ़ते हैं उसकी अपेक्षा अगर आप नोटबुक के अंदर उन तिथियों को साथ में क्या करते हैं, नोट डाउन भी करते हैं, तो आपका ब्रेन जो है आपके उंगलियों के बीच में पेन आने की वजह से। अंगूठे और उंगली की, की जो हमारी ये मसल्स जो होती हैं वो जब एक दूसरे को प्रेस करती हैं दबाव से, तो हमारा ब्रेन ज़्यादा क्या करता है, काम करता है। तो तीसरा जो तरीका है, तीसरा जो टिप्स है वो ये है कि आप उनको क्या करें, नोटबुक में लिखें। और ये तरीके मैंने अपनाए हैं और तभी बहुत से बच्चे मुझे कहते भी हैं कि सर आपको इतनी डेट्स कैसे याद हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट बढ़ रहे हैं हमारे टिप्स नंबर चार पर। टिप्स नंबर चार क्या है, तिथियों को, जो अभी मैंने क्रमबद्ध तिथियां आपको लिखवाई थी, तिथियों में घटित घटनाओं का उसके आगे संक्षेप में वर्णन करना। जैसे बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ। अब मैंने क्यों हुआ उसका रीजन दिया है। हिंदू मुस्लिम के बीच बढ़ती एकता को खतरा मानकर अंग्रेजों ने बंगाल का विभाजन कर दिया। यानी कि जब आप कोई भी घटना घटित हुई है, उस घटना की जो तिथि है उसके आगे अगर उस घटना का छोटा सा विवरण दे देते हैं संक्षेप में, तो वो उस घटना से जुड़ी हुई चीजें भी आपको क्या हो जाती है, ध्यान आ जाती है। यहां प्रश्न अराइज हो जाता है बंगाल का विभाजन क्यों किया गया, तो बंगाल के अंदर हिंदू और मुस्लिम जो है बराबर बराबर मात्रा में रहते थे, तो उन दोनों के बीच जब एकता बढ़ रही थी तो अंग्रेजों को लगा कि अगर हमने इनकी एकता को भंग नहीं किया तो बहुत मुश्किल हो जाएगी हमें देश में शासन करना। सेकंड मैंने एग्जाम्पल दिया है मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई, ये इसी बंगाल के विभाजन का नतीजा थी। अंग्रेजों की कौन सी नीति थी, फूट डालो और राज करो की नीति। अंग्रेजों ने भारत के अंदर हिंदू और मुस्लिमों को एक दूसरे के क्या किया, खिलाफ किया। तो यहां भी आपको यह स्पष्ट हो जाएगा कि किस प्रकार हुई मुस्लिम लीग की स्थापना। तो जो भी कोई तिथि आप लिख रहे होते हैं तो कोशिश कीजिए कि उस तिथि से जुड़ी हुई घटना के दो तीन महत्वपूर्ण जो पॉइंट्स होते हैं वो आप उसके सामने क्या कर दें, लिख दें। उससे क्या होगा, उस घटना से जुड़े हुए जो क्वेश्चन आंसर है वो भी आपको क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे, और उन्हीं घटनाओं से आपको वो तिथि भी क्या रह जाएगी, याद। उसके बाद में हम नेक्स्ट बढ़ रहे हैं हमारे पॉइंट नंबर पांच, बहुत महत्वपूर्ण है। पांच से दस तक की तिथियों की छोटी छोटी हमें क्या करनी है, क्विज बनानी है। क्विज बनाने का मतलब क्या है कि आप हर दिन पांच से लेकर के दस क्वेश्चन को क्या कर लेंगे, अपने माइंड के अंदर सेट कर लेंगे, याद कर लेंगे कि मुझे जो है आज इन पांच या छह तिथियों को या दस तिथियों को क्या करना है, याद करना है। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल दिया, बंगाल का विभाजन 1905, सूरत की फूट 1907, प्रथम विश्व युद्ध 1914, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति 1918, वर्साई की संधि 1919। अब आपको क्या करना है, आप जब भी सारा दिन अपने चाचा से मिलते हैं उनसे पूछ सकते हैं पर्सन, अंकल बताइए बंगाल का विभाजन कब हुआ। जब वो आपको नहीं बता पाएंगे तो आप उसको आंसर बताइए जी 1905 में हुआ। अपनी चाची से मिलते हैं उनसे पूछें जी बताइए वर्साई की संधि कब हुई, वो नहीं बता पाएंगे, आप उसको बताएं कि 1919 में हुई।
आप अपनी बहन से मिल रहे हैं दिन में, आप उनसे पूछिए कि प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ, वो नहीं बता पाएंगे तो आप बताइए उनके 1914 में हुआ। आपकी क्लास के किसी स्टूडेंट से मिलते हैं, आप उससे पूछिए प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ, हो सकता है उसको पता हो, वो आपको बता देगा कि 1918 में हुआ। अगर आप हर रोज ऐसे ऐसे 5 से लेके 10 तिथियों की छोटी छोटी क्विज बना करके और उसको क्या करते हैं, डिस्प्ले करते हैं, एक दूसरे के साथ डिस्कस करते हैं, तो डिस्कस अगर आप करोगे तो वो चीजें भी आपको क्या हो जाएंगी, याद हो जाएंगी। उसके बाद में हम नेक्स्ट जो है स्टेप की ओर बढ़ रहे हैं और टिप्स जो हमारा जो है नेक्स्ट आ रहा है उसमें क्या है, देखो तिथियों को जो है अपनी स्टडी रूम में काले या सफेद बोर्ड के ऊपर दीवार पर लिख करके हमें क्या कर देना है, लटका देना है। और ये वहां रखना है जहां से ये आपको क्या देता है, साफ दिखाई दे। और उसके ऊपर हर रोज आप क्या करेंगे, 5 तिथि लिख देंगे और 3 दिन तक उसको वहां पर लिखा रहने दीजिए। और बार-बार जब उस ब्लैक बोर्ड के सामने जाएंगे, आपकी नजर जब उस पर जाएगी तो आप उन तिथियों को जरूर देखेंगे और वो तिथियां भी आपको क्या हो जाएंगी, याद हो जाएंगी। ये कुछ महत्वपूर्ण टिप्स हैं जिनके जरिए आप हिस्ट्री की जो तिथियां हैं उनको क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। यहां एक फार्मूला काम कर रहा है आपके ऊपर, मैं बाय एग्जांपल आपको बताता हूं। सपोज कीजिए आप पहले दिन अपने स्कूल के लिए अपने घर से निकलते हैं, आपका फर्स्ट डे है, आपको रास्ता मालूम नहीं है, लेकिन फिर भी आप उस रास्ते के ऊपर चलते हैं, किसी से पूछते हैं, तो शुरू के दिन जब आप स्कूल पहुंचते हैं तो आपको टाइम क्या लगता है, बहुत ज्यादा लगता है। आप टेढ़े मेढ़े भी होके जाते हैं, आपको ये नहीं पता होता रास्ते में कौन सी चीजें आ रही है कौन सी नहीं आ रही है। लेकिन दूसरे दिन जब जाएंगे तो भी स्थिति सेम रहेगी, तीसरे दिन जाएंगे, चौथे दिन, और 6-7 दिन जब लगातार आप उस रास्ते के ऊपर जाए, जाएंगे तो फिर आगे क्या होगा, नेक्स्ट डे बहुत आसानी से आप चले जाएंगे। आपको धीरे-धीरे ये भी रिमाइंड होना शुरू हो जाएगा कि उस रास्ते के अंदर उस, अ, पॉइंट के ऊपर टी पॉइंट आया था, वहां पर जो है रास्ते जो एक दूसरे, अ, से जो है अलग हो रहे थे, वहां पर रास्ते के अंदर एक पार्क था, वहां पर किसी बढ़ई की दुकान थी, वहां पर किसी नाई की दुकान थी, वहां पर किसी मिठाई की दुकान थी। आपको धीरे-धीरे उस रास्ते में आने वाले जो पॉइंट्स होते हैं वो भी याद होने शुरू हो जाते हैं। तो कभी आपने सोचा है क्यों हो जाते हैं? उसका रीजन है कि आपका माइंड जो है वो लगातार एक ही रास्ते के ऊपर एक ही काम को क्या कर रहा है, बार-बार कर रहा है। और आप काम करते करते इतना आपका ब्रेन हैबिचुअल हो जाता है कि वो सारी चीजें आपकी स्थायी मेमोरी में चली जाती है। आप कहीं और देखते हुए भी बहुत आसानी से आपके कदम वहां रुक जाते हैं जहां पर आपको कोई कठिनाई होगी। तो इसलिए ये जो चीजें मैंने आपको सारी बताई है, जो टिप्स दिए हैं, अगर आप इन टिप्सों का इस्तेमाल करके इतिहास की तिथियों को याद करने का अगर प्रयत्न करेंगे तो 100% मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये तिथियां आप जिंदगी में कभी भी नहीं भूल पाएंगे। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो स-, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और comment बॉक्स के अंदर अपने comment जरूर दें, लाइक जरूर करें। और बहुत जल्द ही मैं आपके लिए दूसरी मोटिवेशनल वीडियो टिप्स लेकर के यहां पर हाजिर होऊंगा। Thank you.
Take control.